Good morning to all of you. आप सभी को मेरे YouTube channel touch exam में फिर से एक बार स्वागत है। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं Vinoba_Bhave University हजारीबाग में जो यूजी में एडमिशन लेना चाहते हैं फोर ईयर Integrated Course में, तो उन लोगों का जो सिलेक्शन लिस्ट है वो कैसे आप देख सकते हैं। हम इस वीडियो में जो बात करने वाले हैं वो यूजी के लिए बात करेंगे, जो आपका, आ, जो इन्हें ये इंटीग्रेटेड प्रोग्राम है। इंटीग्रेटेड प्रोग्राम कहने का मतलब आपका यहाँ पे B.Sc के साथ आपका B.Sc के साथ आपका B.Ed भी कंप्लीट हो जाएगा, वो भी आपके आपका कंप्लीट फोर ईयर में भी, ठीक है। और हम फिर बात करेंगे बैचलर ऑफ आर्ट्स मतलब B.A के साथ आप B.Ed को कंप्लीट कर सकते हैं वो चार ईयर में। हम इस कोर्स के लिए जो भी स्टूडेंट अप्लाई किए हैं उनका एडमिशन कैसे होगा, आप अपना सिलेक्शन लिस्ट कैसे देखेंगे, क्योंकि आप बहुत कोई कमेंट कर रहे हैं कि सिलेक्शन लिस्ट वो नहीं देख पा रहे हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको Vinoba_Bhave University की ऑफिशियल साइट पे आना पड़ेगा। यहाँ पे आने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं नोटिस बोर्ड, आप इस पे यहाँ पे सिंपली क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे आपका जो ये नोटिस है वो खुलकर आ जाएगा। यहाँ पे आपका देखिए, आपको यहाँ पे दिख रहा होगा list of selected candidate for admission four year integrated BSc B.Ed course for session 2024। उसके बाद है यहाँ पे four year integrated BA B.Ed course 2024, ठीक है। तो यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं, यहाँ पे क्लिक करेंगे उसके बाद आपका यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। आप देख सकते हैं ये लोडिंग हो रहा है, आप यहाँ से अपना नाम को चेक कर सकते हैं। हम इनको डाउनलोड कर लिए तो यहाँ पे डाउनलोड नहीं करेंगे। इनका जो सिलेक्शन लिस्ट का जो आपका लिस्ट है वो हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आप वहां से ही सिंपली क्लिक करके देख सकते हैं, आप अपना नाम को चेक कर सकते हैं। तो चलिए अब अभी ओपन करते हैं। ये देखिए नोटिफिकेशन यहाँ पे खुल गया, डिस्क्रिप्शन में इनका लिंक दिया हुआ, आप वहां से जाकर सिंपली डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ university department of education AMED, ये आपका जो, अ, एजुकेशन होगा वो आपका मेन कैंपस VBU के मेन कैंपस जो है यूनिवर्सिटी डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन, वहीं पे ये कोर्सशिप अवेलेबल है। और जितने भी पेरेंट कॉलेज हैं जो एफिलिएटेड या कंस्टिट्यूएंट कॉलेज है, शायद वहां पे ये अवेलेबल नहीं है, ठीक है। तो Vinoba_Bhave University हजारीबाग यहाँ पे लिखा हुआ है एमएड, आप देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है list of selected candidate for admission to four year integrated BA B.Ed course for session 2024, ठीक है। यहाँ पे आपका जो सेशन है वो भी आपका लिखा हुआ है कि 20 और बी 2020 से लेकर 24 वाले सेशन के लिए। यहाँ पे आपको बता दें, यहाँ जो सिलेक्शन हुआ है वो अनरिजर्व कैंडिडेट के लिए टोटल 20 सीट अवेलेबल है और यहाँ पे टोटल 20 के कैंडिडेट जो है वो सिलेक्शन हो चुका है। यहाँ से आप अपना मिला लीजिए कैटेगरी, यहाँ से अपना कैटेगरी को मिलाएंगे, फॉर्म नंबर है और यहाँ पे देखिए ऑनलाइन दिख रहा है। तो जो स्टूडेंट ऑनलाइन अप्लाई किए हैं, कॉलेज और VBU कैंपस में जाकर नहीं अप्लाई किए, जो VBU कैंपस में अप्लाई किए हैं उनका यहाँ पे फॉर्म नंबर लिखा हुआ है। जो आपको रिसीविंग मिला होगा वहाँ के वहाँ से वो आप फॉर्म नंबर यहाँ से मिला ले, अपना नाम, date of birth, point obtained, कितना पॉइंट पाए हैं वो, और यहाँ पे रिमार्क आपका लिखा हुआ है, ठीक है। और यहाँ पे देख सकते हैं बहुत लोगों का, जैसे यहाँ पे अगर बात करते हैं तो जयंत कुमार और फिर यहाँ पे शुरू सुकृति श्रेष्ठा, वो जो है इनका देखिए यहाँ पे ऑनलाइन लिखा हुआ है, तो ये जो है ऑनलाइन जो है चांसलर पोर्टल के माध्यम से अप्लाई किए, इसीलिए इन लोग का ऑनलाइन है, उससे कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद यहाँ पे यहाँ पे देख सकते हैं इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन ईडब्ल्यूएस के लिए पांच सीट है और यहाँ पे फाइव स्टूडेंट सेलेक्टेड है, जिनका नाम है बस वही लोग सेलेक्टेड है, इसके अलावा और कोई सेलेक्टेड नहीं है। चांसेस कम है कि आगे जो है इनका सिलेक्शन लिस्ट आएगा, अगर आता है तो इस पे हम वीडियो बना देंगे। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं सबका कैटेगरी वाइज यहाँ पे सिलेक्शन हो गया है, हुआ है। अब हम यहाँ पे बात करते हैं कि आपका एडमिशन कैसे होगा। तो एडमिशन के लिए यहाँ पे लिखा हुआ the following candidate have been selected provisionally provisionally for admission to four year integrated BA BEd course, ठीक है, बीए के साथ बीएड कोर्स के लिए सेशन 2024 के लिए। The candidate are directed to bring all the original certificate for for verification at the time of admission. आपका जो वेरिफिकेशन होगा वो एडमिशन के टाइम ही किया जाएगा। आगे यहाँ पे लिखा हुआ है the admission commencement from seven ten two thousand twenty, मतलब सात अक्टूबर 2020 से लेकर चौदह अक्टूबर 2020 के अंदर आपका एडमिशन लेना है। ऑन एनी वर्किंग डे, आप कोई भी वर्किंग डे में आप ना जाकर एडमिशन ले सकते हैं। ये बात ध्यान रखिएगा, अगर संडे या फिर कोई भी हॉलीडे होगा आप उस दिन मत जाइएगा क्योंकि वहां पे आपका एडमिशन नहीं होगा। वर्किंग डे में आप जाकर एडमिशन ले सकते हैं, ध्यान रखिएगा संडे और हॉलीडे अगर कोई भी त्यौहार है या फिर फेस्टिवल है आप उस दिन जाकर नहीं लीजिएगा क्योंकि वहाँ पे कॉलेज जो यूनिवर्सिटी है वो बंद रहेगा। आपको बता दें इनके मेन कैंपस जो भी हजारीबाग में, आपको वहां पे आप जाना है और जितने भी ओरिजिनल सर्टिफिकेट है वो सारा ले जाना है और उसका एडमिशन के टाइम ही ओरिजिनल सर्टिफिकेट वेरीफाई करके फाइनली आपका एडमिशन ले लिया जाएगा। ये आपका हो गया बीए के लिए, बैचलर ऑफ आर्ट्स के साथ बीएड, जो बीएड के लिए अप्लाई किए वो। अब हम चलिए बात करते हैं बीएससी के लिए। ये भी देखिए यहाँ पे पूरी तरह से सेम है, इनका भी जो कोर्स का ड्यूरेशन है वो फोर ईयर है, इंटीग्रेटेड प्रोग्राम है बीएससी प्लस बीएड कोर्स के लिए। यहाँ पे बीएससी है और वो बीए था, ठीक है। इनका भी जो एडमिशन का डेट है वो सेम रहेगा, प्रोसीड्यूर पूरा सेम है। सात अक्टूबर 2020 से लेकर चौदह दस दो हज़ार बीस तक आप कोई भी डे में जाकर एडमिशन ले सकते हैं। हम आपसे बोलेंगे कि जितना जल्दी हो सके आप जाकर एडमिशन ले ले और ध्यान रखिएगा वर्किंग डे में ही सिर्फ जाइएगा, कोई भी तरह का हॉलीडे फेस्टिवल होगा तो प्लीज आप मत जाइएगा, आपका एडमिशन नहीं हो पाएगा। यहाँ पे आपका सारा लिखा हुआ है, फॉर्म नंबर अपना मिला लीजिए, जिनका नाम नहीं है आ, वो चांसेस कम है कि बाद में आपका सिलेक्शन लिस्ट आएगा क्योंकि सीट के वाइज टोटल यहाँ पे सेलेक्टेड कैंडिडेट को ले लिया है। अगर इनमें सीट जैसे बहुत सारे कैंडिडेट नहीं लेंगे एडमिशन तो उनका सीट बचेगा, तो मे बी बाद में सिलेक्शन जो है वो सेकेंड लिस्ट निकाला जाएगा।
जब सेकेंड लिस्ट निकाला जाएगा तो मैं उस पर भी वीडियो बना दूंगा। आपको अगर इसके अलावा कोई भी तरह का परेशानी होता है एडमिशन लेने में तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपकी पूरी सहायता करने की कोशिश करूंगा। Thanks for watching, have a nice day.